प्रिय दर्शकों, Mamta kitchen recipe में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम barfi बनाएंगे कलरदार। तो आइए सामग्री बताते हैं। सामग्री में हमने मावा ले लिया है। एक बाउल मावा कढ़ाई में डालेंगे और ये चीनी है, 2 छोटी इलायची, हरी इलायची। जैसे हमने एक बाउल मावा डाला तो 2 बाउल चीनी डालेंगे। आप चीनी अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, कम ज़्यादा। इनको गैस पर रख के इनको पिघलाएंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। चीनी बढ़िया तरीके से पिघल चुकी है। इलायची पाउडर चीनी हमने साथ में पीस लिया है, इनको भी डाल देते हैं, मिक्स करेंगे। चीनी और मावा बढ़िया तरीके से मिल चुका है और चीनी पिघल चुकी है। कलर वाली barfi के लिए हमने ये ऑरेंज कलर ले लिया है और ये चॉकलेट पाउडर है, तो इनको निकाल लेते हैं। 1 चम्मच चॉकलेट पाउडर है, 1 पिंच ऑरेंज कलर। अब इनको डाल देते हैं। चॉकलेट पाउडर डाल दिए और ऑरेंज कलर भी हमने डाल दिया है। जमने कंडीशन में हो गया है। थाली में देसी घी लगाते हैं। अब इसमें डाल देंगे। अब इनको थोड़ा जमने देते हैं। 10 मिनट बाद हम काटेंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। आइए इन्हें काटते हैं। बढ़िया तरीके से जमकर तैयार हो गई है barfi. आप इस रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर बनाइए। हमने इस तरीके से सभी barfi काट लिए हैं। बहुत ही बढ़िया barfi बनी है, तोड़कर दिखा रहे हैं। ये देखिए, कलर भी बढ़िया और स्वाद भी बढ़िया। तो आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए। और हमने ये पेड़े बनाए थे, इसकी वीडियो हमारे चैनल में आप देख सकते हैं। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। हमारी वीडियो अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।